तो हेलो बच्चों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आज के वीडियो में, जहां आज हम सीखेंगे संख्याओं का घटाना। तो आज हम एक अंकों वाली और दो अंकों वाली संख्याओं का घटाना सीखेंगे। तो आओ वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारे पास सबसे पहले एक अंक वाली संख्या देंगे, तो मान लो संख्या हमारे पास आठ और दूसरा है तीन, और आठ में से हम अपन को क्या करना है, तीन घटाना है। तो कैसे करेंगे? तो प्यारे बच्चों वही प्रोसेस करेंगे जो हम करते हैं। सबसे पहले आठ लाइन खींच लेंगे, one two three four five six seven और एट, यानी आठ लाइन खींची, खींच ली। इसके बाद इसमें से कितनी लाइन हमें घटाना है, तीन, यानी थ्री लाइन। तो वन टू थ्री लाइन हम क्या कर देंगे, मिटा देंगे। अब कितनी लाइन बची उन्होंने काउंट कर लो या गिन लो, एक दो तीन चार पाँच, कितने, पाँच, यानी फाइव। और जो फाइव आया वो हमारे यहाँ पे क्या आ जाएगा, आंसर, है ना, बहुत इजी। आओ एक बार फिर से देखते हैं। हमारे पास है नाइन और उसके बाद उसमें से हमने घटाए यानी माइनस किए फाइव, ठीक। क्या करेंगे, same process, nine number nine, तो one two three four five six seven eight nine, इसमें उसमें से कितने माइनस करना है, फाइव, यानी पाँच। तो one two three four five, अब कितने बचे, वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पर लिख दिया फोर। ओके बच्चों, आया समझ? इस पर ऐसे करेंगे इस टाइप के सवालों को। अब एक आध एक करते हैं हम दो डिजिट वाला, तो ये है पैंतीस, ये है तिरतालीस, यानी फोर्टी थ्री। तो इसमें से इसको घटाएंगे हम, तो कैसे घटाएंगे, देखो पाँच में से तीन गए, फाइव में से थ्री का कितने बचे, वैसे लाइन खींचना और मिटाना तो कितना बचेगा, दो, यानी टू। ओके सॉरी घटेगा नहीं, हम एट ले लेते हैं। तो एटी एट में से फोर गए, कितने बचेगा, फोर, कितना बचा, फोर्टी टू। ओके बच्चों, इस प्रकार से हम करेंगे क्वेश्चन। एक और सवाल देख लो, फोर्टी थ्री में से ट्वेंटी टू माइनस किया, तो थ्री में से टू हमेशा पीछे से घटाना है, तो थ्री वन टू थ्री में से टू गए, कितना बचा, वन। फिर इधर two four line one two three four, four में से टू गए, कितना बचा, टू। ये आ गया आंसर। तो ये है सिंपल माइनस के सवाल। और अब हम देखेंगे कौन से उधार वाले यानी बोरो वाले सवाल। तो सबसे पहला क्वेश्चन हम देखेंगे, सिंपल डिजिट का। ये है ट्वेंटी और ट्वेंटी में से हम घटाएंगे एट। ठीक है बच्चों, ध्यान से देखना। अब ज़ीरो में से एट तो घटेगा नहीं, यानी माइनस तो होगा नहीं, तो क्या करेंगे, इधर से वन इसको क्या मिलेगा, बोरो यानी उधार। तो वन इधर चले गया तो ये अब कितना बन गया, दस यानी टेन, और यहाँ कितना बच गया, वन। ठीक है, अब ये दोनों को हम भूल जाते हैं कि हमारे किसी काम का नहीं। ठीक, अब यहाँ से दस में से आठ गई यानी टेन में से एट गए तो कितना बचेगा, टू, तो टू लिखा। फिर वन है, वन के नीचे कोई नंबर नहीं तो वन वैसा का वैसा उतर जाएगा, तो आंसर कितना है हमारा, ट्वेल्व। ठीक, एक क्वेश्चन और करते हैं। अब दूसरा नंबर ले लेंगे हम, ये है अपने पास थर्टी टू, और थर्टी टू में से अपन ने मान लो घटा दिया फोर्टीन यानी चौदह। तो अब इसको कैसे करेंगे, ध्यान से देखना। यहाँ पे है टू और यहाँ पे है फोर, तो फोर टू में से फोर कभी भी घटेगा नहीं, क्योंकि वो बड़ा नंबर है या छोटा, छोटे नंबर से बड़ा नंबर कभी भी घटता नहीं है। तो क्या करेंगे हम, इधर से इसको एक उधार देंगे। एक मीन्स वो दस होता है, क्योंकि इकाई ढाई सैकड़ा में आएगा ना तो वो दस होता है। तो ये कितना हो गया, बारह, यहाँ बचा दो। अब ये नंबर समझ लो अब किसी काम का नहीं हमारे पास। तो यहाँ से बारह में से चार गए तो कितना बचेगा, आठ यानी एट। ठीक, अब यहाँ कितना बचा, दो यानी टू, और टू में से वन जाएगा तो कितना बचेगा, वन। तो हमारा आंसर कितना आएगा, एटीन यानी अट्ठारह। आया बच्चों समझ में? एक क्वेश्चन और करते हैं, अब थ्री, अब थ्री डिजिट का करते हैं। ध्यान से देखिएगा आप, इस प्रकार का क्वेश्चन है। तीन सौ बयालीस यानी थ्री फोर्टी टू में से वन फाइव एट माइनस करना है। तो एट में से टू में से एट जाएगा, नहीं जाएगा, तो क्या करेंगे, इधर से एक करेंगे, उधार देंगे। अब यहाँ बचा वन, सॉरी यहाँ बचा थ्री। अब ट्वेल्व में से एट गई यानी बारह में से आठ गई तो कितना बचेगा, बारह लाइन के में से आठ घटा देंगे तो कितना बचेगा, चार। ठीक, अब यहाँ बचा तीन और यहाँ बचे पाँच। अब थ्री में से पाँच जाएगा, नहीं जाएगा, तो एक इसको उधार इधर से मिल जाएगा और यहाँ बच जाएगा अब टू। ये नंबर को भूल जाए। फिर तेरह में से पाँच के बची आठ, अब यहाँ बचा कितना, दो। जब दो में से एक घटाएंगे तो कितना बचेगा, वन। हमारा आंसर आ गया वन एटी फोर। तो बच्चों ऐसे ही क्वेश्चन आप अपनी बुक से सॉल्व करिएगा, आपको इजी पड़ेगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, आएंगे गणा गुणा के सवाल यानी मल्टीप्लाई के। सब तक के लिए जय हिंद।